चैश्री कृष्णा राधिरादे दोस्तों आप सभी का स्वागत है आमारे यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की एक आच्छी का नाम है निर्जला एक आच्छी जिसे की भीन सेनी एक आच्छी के नाम से भी जाना जाता है आईए आज की एक आच्छी की व्रत कथा शु नकुलोर सहदेवादी सब एक आच्छी का व्रत करने को कहते हैं परंतु महराज मैं उनसे कहता हूँ कि भाई मैं भगवान की शक्ती पूजा आदी तो कर सकता हूँ दान भी दे सकता हूँ परंतु भोजन के बिना नहीं रह सकता इस परव्यास जी कहने लगे कि हे भी इंसेन यदि तुम नरक को बुरा और स्वरक को अच्छा समझते हो तो तती मास की दोनों एक आच्छीयों को अन्द मत खाया करो भीम कहने लगे कि हे पितामा मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भूग सहन नहीं कर सकता यदि वर्ष भर में कोई एक ही व्रत हो तो वह मैं रख सकता हूँ क्योंकि मेरे पेट में वर्क नामक वाली अगनी है तो मैं भोजन किये बिना नहीं रह सकता भोजन करने से वह शांत रहती है इसलिए पूरा उपवास तो क्या एक समय भी बिना भोजन के रहना कठिन है अन्ताप मुझे कोई ऐसा व्रत बताईए जो वर्ष में केबल एक बार ही करना पड़े और मुझे स्वर्ग की प्राप्ती हो जाए श्री व्यास जी कहने लगे कि ए पूत्र बड़े बड़े रिश्यों ने बहुत शास्त्रादी बनाए है जिनसे बिनाधन के थोड़े परिक्षम से ही स्वर्ग की प्राप्ती हो सकती है इसी प्रकार शास्त्रों में दोनों पक्षों की एकाच्षी कवरत मुक्ती के लिए रखा जाता है व्यास जी के वचन सुनकर भीम से नरक में जाने के नाम से भैबित हो गए और काम कर कहने लगे की अब क्या करूं माज में दो वरतों मैं कर ही नहीं सकता हाँ वर्ष में एक व्रत करने का प्रत्न अवश कर सकता हूँ अंत वर्ष में एक तीन व्रत करने से यदि मेरी मुक्ती हो जाए तो ऐसा कोई व्रत बताईए यह सुनकर व्यास्ची कहने लगे कि व्रेशव और मिथुन की संक्रान्ती के बीच जेश्ट मास के शुकल वक्ष की जो एक आच्छी आती है उसका नाम निर्जला है तुम उस एक आच्छी का व्रत करो इस एक आच्छी के व्रत में स्नान और आचमन के सीवा जल वर्जित है आच्मन में छे मासे से अधिक जल नहीं होना चाहिए अन्यथा वेह मदबान के सुद्रिश हो जाता है इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि भोजन करने से व्रत नश्ट हो जाता है यदि एक आदशी को सुरे उदे से लेकर दौदशी के सुरे उदे तक जल्क रहन ना करें तो उसे सारी एक आदशीयों के वुरत का फल प्रापत होता है दुआदशी के सूरे उदे से पहले उठकर स्नानादी करके ब्रामनों को दान देना चाहिए इसके पच्षाद भूके और सत्पात्र ब्रामन को भोजन कराकर फिर आप भोजन कर लेना चाहिए इसका फलपूरे एक वर्ष की समपूरने कादशियों के बराबर होता है व्यासी कहने लगे कि है भीमसें यह मुझको स्वेम भगवान ने बताया है इसे कादशी का पूर्ने समझ तीर्थों और दानों से अधिक है केवल एक तीन मनुष्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है जो मनुष्य निर्जला रहकाच्षी का व्रत करते हैं उनकी मृत्यू के समय यम दूत आकर नहीं घेटे वर्ण भगवान के पार्षदू से पुश्पक विमान में बिठा कर स्वर्ख को ले जाते हैं अंतसंसार में सबसे श्रेष्ट निर्जला रहकाच्षी का व्रत है इसलिए यतन के साथ इस व्रत को करना चाहिए उस इन ओम नमो भगवते वासु देवाय मंत्र का उचारन करना चाहिए और गोदान करना चाहिए इस परकार व्यासी के आज्यानुसार भीमसे ने इस व्रत को किया इसलिए इस एकाच्षी को भीमसे नी या पांडवे काच्षी भी कहते हैं निर्जला व्रत करने से पूर्व भगवान से प्रात्ना करेंगी है भगवन आज मैं निर्जला व्रत करता हूँ, दूसरे दिन भोजन करूँगा, मैं इस व्रत को शर्दा पूर्व करूँगा, अन्ताप की क्रिपा से मेरे सब पापनश्ठ हो जाएं, इस दिन जल से भरा हुआ एक खड़ा वस्त्र से ठक कर स्वर्ण सहित दान करना चाहिए, जो मनुष्य इस व्रत को करते हैं, उनको करोड पल्स होने के दान का फल मिलता है, और जो इस दिन यग्यादि करते हैं, उनका फल तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता, इस एकार्शी के व्रत से मनुष्य विश्णो लोग को प्रापत होता है, जो मनुष्य इस दिन अन खाते हैं वे चंडाल के समान हैं वे अंत में नरक में जाते हैं जिसने निर्जला एकाच्छी का व्रत किया है फेह चाय ब्रह्म हत्यारा हो मत पान करता हो चोरी की हो या गुरू के साथ द्वेश किया हो मगर इस व्रत के परभाव से स्वर्ख जाता है ही कुंती पुत्र जो पूर्श या इस्त्री शर्दा पूर्वकी सुरत को करते हैं उन्हें अक्र लिखित करम करने चाहिए प्रथम भगवान का पूजन फिर गौदान ब्रामनों को मिष्टान वे दक्षिना देनी चाहिए तथा जल से भरे कलश का दान अवश्य करना जो मनुष्य भक्ति पूर्वक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उन्हें निश्चे हिस्वर्ग की प्राप्ति होती हैं तो दोस्तों आज की निर्जला एक आजशी की व्रत कथा का समापन यहीं पर होता है अगली एक आजशी की व्रत कथा के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेल जरूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए जैशी कृष्णा जैशी राधे टेक क्यार